देखिए यहाँ पर आपका एडजेक्टिव है और वैसे ये video clip number seventy English from zero to advance का एडजेक्टिव। अब देखिए एडजेक्टिव, इसके पहले आपने देखा था is am are was were will be का यूज। तो रीजन क्या होता है, जैसे देखो इज एम आर, इन तीनों का यूज किया जाता है है, है, हो, हूँ के सेंस में, समझ पा रहे हैं ना।
यस।
और वाज वर ये पास्ट में किया जाता था, और किसके सेंस में, था, थी और थे के सेंस में, क्लियर।
थे थे। यस।
और तीसरा आता है आपका will be. Will be का यूज कहाँ किया जाता है, किसके सेंस में, होगा, होगी, है ना, और होगे के सेंस में किया जाता है।
होगा होगी यस होगे।
अब यहाँ पर क्या आपको याद रखना है, अगर इनके बाद में कोई नाउन आता है, है ना, हाँ बता रहा हूँ, अगर इनके बाद में कोई, देखिए इनके बाद में अगर कोई नाउन आता है तो उसके पहले ए या एन लगाएंगे ही, चाहे एक का सेंस हो या ना हो।
Sir
अब नाउन का मतलब क्या हुआ, किसी व्यक्ति, स्थान, वस्तु का नाम हो। वैसे बताया जाएगा नाउन, प्रोनाउन, Adjective ये सब होता क्या है, समझे।
yes yes sir. Yes sir.
जैसे मैं कहूँ मैं किसान हूँ, अब देखो क्या यहाँ एक का सेंस है, मैं किसान हूँ, इसकी इंग्लिश तो होनी चाहिए I am farmer, यही होनी चाहिए ना, लेकिन ये गलत है।
Yes sir.
हाँ ये गलत है, इसकी सही इंग्लिश होगी I am a farmer.
Sir लेकिन एक तो लिखा है ना।
हाँ एक तो नहीं लिखा है ना, यही तो समझना है। फार्मर मीन्स होता है किसान, फार्मर मीन्स क्या होता है, किसान।
यस सर। किसान।
ये नाउन है, ये क्या है आपका नाउन है।
नाउन।
किसान भाई, किसान का कुछ तो नाम होगा, तो ये कॉमन नाउन है।
यस सर।
और नाउन के पहले ए या एन लगेगा, चाहे एक का सेंस आए या ना आए।
नहीं।
एक्चुअली मैं किसान हूँ, क्या सेंस आ रहा है, मैं एक किसान हूँ ना, तो यहाँ ए लगा जबकि इसमें एक नहीं है, समझे इतना।
Yes sir. Yes sir.
मतलब कोई भी नाउन होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ए या एन लगाना है।
लगाना है।
लेकिन अगर is, am, are, was, were या जो है बिल बी या सेल बी, इनके साथ में अगर एडजेक्टिव आया है, इनके बाद में क्या आया है, एडजेक्टिव, जो कि नाउन या प्रोनाउन के बारे में बताता है, इनके बाद में अगर कोई एडजेक्टिव आया है तो उसके पहले ए या एन इसका यूज नहीं होगा।
यस।
ए या एन का यूज़ नहीं होगा।
नहीं होगा।
जैसे मैं कहूँ मैं ईमानदार हूँ, मैं ईमानदार हूँ, क्लियर है?
Yes sir.
तो इसकी इंग्लिश क्या होगी? I am honest, I am honest, ये सही होगी या I am an honest, कौन सा सही होगा बताइए?
Honest. Honest. Sir I am.
Honest पहला सही होगा, दूसरा गलत होगा। अब देखो मैं ईमानदार हूं, बताओ ईमानदार किसी आदमी का नाम रहता है क्या?
Yes sir. No sir.
ईमानदार तो आदमी की क्वालिटी होती है ना,
Yes sir. Yes sir.
Quality है कि नहीं?
Yes sir.
तो ये यही जो क्वालिटी होती है वही होता है एडजेक्टिव, है ना।
Adjective yes sir.
जो किसी आदमी की क्वालिटी के बारे में बताए वो क्या होता है? एडजेक्टिव।
Adjective.
जैसे मैं कह दूं तुम तेज हो, तो तेज किसी का नाम होता है क्या?
Yes sir. No sir.
अभी मत कहना मेरे गांव में एक, एक का नाम तेज बहादुर है,
Sir नहीं।
है ना, लेकिन हमने तेज की बात किया, बहादुर की नहीं। तो तुम तेज हो, तेज हो ना, तुम्हारी क्वालिटी है तेज की, तो ये क्वालिटी है ना, इसलिए एडजेक्टिव है।
Yes. No. Yes sir. Yes sir.
और एडजेक्टिव के पहले ए या एन नहीं लगेगा तो I am an honest गलत हो जाएगा।
Yes. Yes sir.
लेकिन अगर इसी सेंटेंस को मैं ऐसे लिख दूं, मैं ईमानदार, ध्यान से समझना आप, मैं ईमानदार आदमी हूं, तो अभी देखो मैं ईमानदार आदमी हूं, आदमी आ गया ना, आदमी का नाम होता है, तो मतलब ये नाउन है।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
अब यहाँ पर इंग्लिश होगी I am honest man, ये सही होगा, या जो है I am an honest man, कौन सा सही होगा?
Am. Sir I am an honest man.
Good, पकड़ तो लिए, यहाँ एन ऑनेस्ट मैन होगा क्योंकि यहाँ नाउन बाबा है इसलिए ए या एन लगेगा, और यहाँ केवल एडजेक्टिव है, Quality है, बल्कि ये तो गलत है क्योंकि मैन है तो यहाँ ए या एन आना ही चाहिए, ये फरार कर दिए, ये गलत है ना, ये सही होगा, समझे?
Yes sir. Yes sir. Yes. Yes. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Yes. Yes sir. Yes sir.
तो ये डिफरेंस होता है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है भैया ऐसे कौन कौन सा एडजेक्टिव है? अभी तो हम एडजेक्टिव पढ़े ही नहीं भाई, English from zero to advance का है, अभी नाउन प्रोनाउन ये सब पढ़ाया नहीं गया।
Yes. Yes yes sir. Yes sir.
मोटा मोटा आपने जाना, नाउन मतलब नाम होता है, किसी व्यक्ति का नाम, स्थान का नाम, वस्तु का नाम।
Yes sir.
और एडजेक्टिव आपने देखा इन सबकी अगर कोई क्वालिटी हो तो वो एडजेक्टिव होता है, मोटा मोटा, बाकी बताएंगे डिटेल में। अब यहाँ पर देख लेते हैं कौन कौन सा एडजेक्टिव है वर्ड मीनिंग के साथ में। तो जैसे खुश, खुश क्या आपका एडजेक्टिव है और इसकी इंग्लिश क्या होती है? हैप्पी। अब यहाँ पर मीनिंग आपको याद रखना होगा, खुश की इंग्लिश क्या होती है?
Happy. Happy. P A T H A double Yes sir.
happy होती है। clear है? दुखी, दुखी की इंग्लिश क्या होती है? सैड होती है।
Sad yes A D sad.
दुखी की इंग्लिश Sad होती है।
Sad.
लंबा, लंबा की इंग्लिश क्या होती है? टाल।
Tall.
लंबा की इंग्लिश क्या होती है?
Tall.
टाल होती है। पागल, और ऐसा पागल जो कि दिमाग से पागल है उसको क्या बोलते हैं?
पागल। Yes sir.
मेंटल बोलते हैं, है ना।
Mental. M E N T E
जो दिमाग से पागल हो उसको क्या बोलते हैं? मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ दिमाग से, उसे क्या बोलते हैं?
mental.
मेंटल बोलते हैं।
Mental.
अब डरा हुआ, जैसे वो डरा हुआ है तो डरा हुआ को इंग्लिश में बोलते हैं scared, S C A R E D, scared बोलो या अफ्रेड बोल सकते हो, दो दो मीनिंग है, है ना।
Scaled. Scaled. Afraid. Sir afraid ज़्यादा सही है।
हाँ, अफ्रेड ज़्यादा ज़्यादा सही है तो यही यूज करो, स्केर्ड भी होता है अफ्रेड भी होता है।
Yes
भावुक, है ना, भावुक को इंग्लिश में बोलते हैं इमोशनल।
yes sir.
जैसे कुछ आदमी होते हैं ना बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, बहुत जल्दी रोने लगते हैं, बहुत जल्दी हंसने लगते हैं, बहुत जल्दी, है ना, एकदम नाराज़ हो जाते हैं।
Emotional. Yes sir. Yes
क्लियर। मजबूत, मजबूत की इंग्लिश क्या होती है? स्ट्रॉन्ग।
स्ट्रॉन्ग.
ये सब एडजेक्टिव है, ध्यान देना। क्लियर। मजबूत की इंग्लिश क्या होती है? स्ट्रॉन्ग।
Strong.
अच्छा, इसके कंपैरिजन में अपोजिट बात करें तो कमजोर, कमजोर को क्या बोलते हैं?
कमज़ोर।
Weak, W E A के, याद रखना बी के होगा, वीक मीन्स कमजोर।
B वीक। कमज़ोर।
क्लियर है। सफल, सफल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो सफल को बोलते हैं success, S U double C E double S.
Sex success.
सफल को क्या बोलते हैं?
Success.
Success बोलते हैं।
Success.
अच्छा, गरीब को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पुअर।
Poor.
गरीब की इंग्लिश क्या होती है?
Poor.
तो बता दो फिर, अमीर की इंग्लिश क्या होती है? रिच।
Rich.
अमीर की इंग्लिश क्या होती है?
Rich.
Rich होती है, Are I C H, याद रहना चाहिए सब।
Rich. C H. Yes sir. Sir.
जिम्मेदार, जिम्मेदार को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? रिस्पॉन्सिबल। आदमी कहता है ना तुम्हें Responsible होगे, मतलब जिम्मेदार होगे।
Response. Yes.
R E S P O N S I B L E, responsible means होता है जिम्मेदार।
Dar.
Clear है। चलो नेक्स्ट बताओ, मदद करने वाला, एक ऐसा कोई पर्सन जो कि बहुत मदद करने वाला हो, मदद करने वाले को बोलते हैं हेल्पफुल या हेल्पर।
Help.
वैसे हेल्पर नहीं होगा, वो नाउन हो जाएगा, या एडजेक्टिव की बात कर रहे हैं तो हेल्पफुल, है ना, Helpful.
Yes sir.
चलो नेक्स्ट बताओ, बेबस। आदमी कहता है ना मैं एकदम बेबस हो गया था, बेबस को इंग्लिश में बोलते हैं हेल्पलेस, असहाय हो गया था।
Helpful. असहाय।
हेल्पलेस, हेल्पलेस मीन्स बेबस। क्लियर है। हाँ, अब बेहोश, तो बेहोश को क्या बोलते हैं, है ना, बेहोश बताओ भाई, दो चीज होता है। चलो पहले होश लिखते हैं, पहले होश में हो जाते हैं। होश इसको बोलते हैं, या होश में, जैसे मैं कहूँ तुम होश में हो ना, तुम होश में हो, अच्छा होश में हो, तो होश में हो इसको बोलते हैं कॉन्शियस,
Yes sir conscious
है ना, क्या बोलते हैं?
conscious
C O N S C I O U S, conscious. अच्छा बेहोश में, बे अरे बेहोश में, बेहोश में को बोलते हैं अनकॉन्शियस।
unconscious
हाँ बेहोश में इसको इंग्लिश में बोलते हैं अनकॉन्शियस। क्लियर है?
yes
आदमी कहता है मैं अलग हूं, तो अलग को इंग्लिश में क्या बोलते हैं बताओ भाई?
sir पता डिफरेंट
डिफरेंट। अलग को इंग्लिश में क्या बोलते हैं?
डिफरेंट
डिफरेंट। लोग कहते भी रहते हैं ये डिफरेंट है उससे, ठीक। जिद्दी, जिद्दी को क्या बोलते हैं? जिद्दी को बोलते हैं ऑब्स्टिनेट।
ऑब्स्टिनेट
हाँ ऑब्स्टिनेट, जैसे बच्चे बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिनेट होते हैं ना, जिद्दी होते हैं।
नेट
अच्छा नेक्स्ट है आत्मविश्वासी, मतलब सेल्फ कॉन्फिडेंस करने वाला, आत्मविश्वासी।
विश्वासी
अब आत्मविश्वासी को क्या बोलते हैं? तो आत्मविश्वासी को बोलते हैं कॉन्फिडेंट।
कॉन्फिडेंट
कॉन्फी, जैसे आदमी कहता है ना कॉन्फिडेंस, तो यहाँ कॉन्फिडेंट है, कॉन्फिडेंट मीन्स आत्मविश्वासी।
then
संकोची, कुछ आदमी बहुत ज़्यादा संकोची होते हैं, हर बतिया में संकोच करते हैं, तो संकोची को क्या बोलते हैं? डिफिडेंट।
diffident
संकोची को बोलते हैं, हाँ डिफिडेंट बोलते हैं।
diffident dent
डरपोक, डरपोक को क्या बोलते हैं?
डरपोक
डरपोक को बोलते हैं टिमिड।
टिमिड
टिमिड मीन्स होता है डरपोक।
डरपोक
क्लियर है? और कायर व्यक्ति,
कायर व्यक्ति
है ना, कायर व्यक्ति या कायर इंसान, तो कायर को क्या बोलते हैं?
व्यक्ति
कवर्ड।
कावर्ड
कायर व्यक्ति, इसको बोलते हैं coward, C O W A R D, coward. व्यस्त, अच्छा व्यस्त को तो इसको तो पता ही होगा ना इसकी इंग्लिश। व्यस्त को बोलते हैं busy, B U S Y, busy.
व्यस्त yes sir
Clear है?
yes sir
और दोषी, दोषी को बोलते हैं guilty, G U I L T Y, जिसने कोई दोष किया हो।
T I
क्लियर है?
yes sir
अकेला, अकेला को क्या बोलते हैं? अलोन।
alone
Alone, A L O N E, alone means होता है अकेला होता है।
अकेला
क्लियर है? दुर्बल, अब देखिए दुर्बल को बोलते हैं फीबल बोलते हैं, F double E B L E, feeble means होता है दुर्बल हो।
feeble feeble दुर्बल yes sir
क्लियर है? अब इसके बाद में लड़ाकू, क्लियर है? जैसे कुछ लड़के होते हैं ना, हमेशा लड़ाकू होते हैं, लड़ाकू विमान की तरह होती हैं, लड़कियाँ भी होती हैं। अग्रेसिव, क्लियर है?
grace
हर बात पर लड़ने के मूड में रहते, अग्रेसिव।
yes
और जागरूक, जागरूक को बोलते हैं अवेयर।
aware
जागरूक को क्या बोलते हैं?
aware
अवेयर। अवेयर मीन्स होता है जागरूक होता है। अच्छा, इतना समझ पाए?
yes sir
ये है आपका क्या?
world meaning
हाँ, वर्ड मीनिंग है। क्लियर है? अब इसका कुछ प्रैक्टिस करवा दिया जा रहा है। ओके, यहाँ पर देखिए वह खुश है, इसको क्या बोलेंगे? He is happy. वह खुश था, पास्ट है तो he was happy. वह खुश होगा, फ्यूचर है तो क्या हो जाएगा? He will be happy. वह दुखी है तो he is sad. मैं लंबा हूँ, I am tall. अच्छा, दुखी ये फीमेल की बात कर रहा है तो सी का यूज कर देना, है ना। वह पागल है दिमाग से तो he is mental. वह डरा हुआ है, he is scared या he is afraid. Clear है? वह भावुक है, he is emotional. वो लड़का मजबूत है तो डेट बॉय इज स्ट्रांग. तुम कमजोर हो, you are weak. मैं सफल हूँ, इसको क्या बोलेंगे? I am successful.
I am successful.
सफल की इंग्लिश सक्सेसफुल होगी। I am successful. वे गरीब हैं तो दे आर पुअर. हम अमीर हैं, वी आर रिच. वह जिम्मेदार है तो he is responsible. वह मदद करने वाला है, he is helpful. वह बेबस था, he was helpless. वह अचेत या हो, बेहोश है तो he is unconscious. वह चेत या होश में है तो he is conscious या शी इज कॉन्शियस, या सी है, है ना, कोई दिक्कत नहीं। वह अलग है, ही इज डिफरेंट या शी इज डिफरेंट. तुम जिद्दी हो, you are stubborn या you are obstinate. वह आत्मविश्वासी है तो ही इज कॉन्फिडेंट या शी इज कॉन्फिडेंट. वह संकोची है तो ही इज डिफिडेंट. क्लियर है? डिफिडेंट। वह डरपोक है तो ही इज कवर्ड या he is timid, sorry timid करो। वह कायर व्यक्ति है, he was कायर व्यक्ति था, he was covered. Clear है? नेक्स्ट यहाँ देखिए, वह व्यस्त होगा, he will be busy. क्या वह दोषी था तो वाज ही गिल्टी. क्या तुम व्यस्त थे तो वर you busy. वह अकेला क्यों था, क्योंकि इंग्लिश पहले, वाई Was he alone. Clear है? वह क्या वह अकेला होगा? तो क्या हो जाएगा? Will he be alone. क्या वह मरा हुआ था? मरा हुआ की इंग्लिश डेड होगी। वाज ही डेड. अब याद कर लेना, कुछ मान लो छूट गया है तो आप लिख लेना। क्या वह मरा हो, क्या वह डरा हुआ था? तो क्या हो जाएगा? वाज ही स्केर्ड या अफ्रेड। रितेश भयभीत था तो रितेश वाज टेरिफाइड। भयभीत को क्या बोलते हैं? टेरिफाइड।
Terrified.
वह दुर्बल है, ही इज फीबल. तुम लड़ाके, लड़ाकू हो, लड़ाके नहीं लड़ाकू हो, यू आर अग्रेसिव. हम जागरूक थे, we were aware. अब यहाँ कुछ दिया गया, वह एक लड़का है, मिक्सअप है पूरा, तो क्या हो जाएगा? ही इज अ बॉय. यहाँ आ का यूज होगा चूंकि नाउन। हम बहादुर हैं, वी आर ब्रेव. क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट है आपका, ये कहाँ गया? हाँ ये है, वह एक अकलमंद आदमी है तो ही इज अ वाइज मैन। वह एक क्रूर या निर्दयी पुलिस वाला है तो he is a cruel policeman. Clear है?
Yes.
वह एक साहसी व्यक्ति है, he is a courageous, courage person. अब मीनिंग याद कर लेना, करेज पर्सन। वह एक बहादुर पुलिस वाला है, क्या वह एक बहादुर पुलिस वाला है तो is he a brave policeman. Sachin एक महान बल्लेबाज है तो क्या हो जाएगा? Sachin was a great cricketer, है ना। मुंबई एक बड़ा शहर है, Mumbai is a large city. यह एक सुंदर तस्वीर है, this is a beautiful picture. Clear है? तुम एक अच्छे अध्यापक हो, you are a good teacher. और हाथी एक ताकतवर जानवर है तो हाथी is, is a strong animal, है ना।
Elephant. Elephant.
ओ सॉरी यार, हाथी कह रहे हैं। The elephant, the elephant, the elephant is a strong animal. कुत्ता एक वफादार जानवर है, dog is a faithful animal. घोड़ा एक खूबसूरत जानवर है तो horse is a beautiful animal. और लास्ट है, वह एक होनहार लड़की है तो she is a promising girl. Clear है?